Hello friends, welcome to Indianstudy. Indianstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Hindi का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो के पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन से आपका कि अपकार का उपकार से वही संबंध है जो आह्वान का फिल इन the blank से है। बेसिकली अपकार का विलोम शब्द उपकार है, आह्वान का विलोम शब्द क्या होगा सर? विसर्जन। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। निर्वहन नहीं लगा देना, कई लोग दूसरा ऑप्शन सोच रहे होंगे। उत्सर्ग एक अनेकार्थी शब्द है, इसका संबंध किस शब्द से है, ये आपसे पूछा है। अब देखो, अनेकार्थी का मतलब है अर्थ उसके अलग अलग होते हैं। जैसे कनक माने सोना भी होता है, कनक माने धतूरा भी होता है, कनक माने अनाज भी होता है। इसी प्रकार उत्कर्ष का संबंध जो है, उत्सर्ग का संबंध दान से होगा। चौथा ऑप्शन करेक्ट। कौन सी सकर्मक क्रिया नहीं है? अब देखो, सकर्मक और अकर्मक की सबसे अच्छी पहचान है ऐसी क्रियाएं जिनको पूरा करने के लिए भारी साधन की आवश्यकता होती है, सकर्मक क्रिया, और जिनको भारी साधन की आवश्यकता पूरा नहीं होती है पूरा करने के लिए, उनमें अकर्मक क्रिया होती है। जैसे यहाँ पर देखो, किसान हल से खेत जोत रहा है। अब देखो, खेत को जोतने के लिए हल की आवश्यकता है, इसलिए ये सकर्मक क्रिया का उदाहरण है। यहाँ पर देखो, मोहन बाजार से फल खरीद रहा है, फल जो है बाहरी साधन है, इसलिए सकर्मक क्रिया है। छात्र पुस्तकालय में पढ़ रहे हैं, पुस्तकालय यानी कि लाइब्रेरी, और लाइब्रेरी में पुस्तक पढ़ने के लिए पुस्तक की आवश्यकता होती है, सकर्मक क्रिया। मजदूर पेड़ के नीचे बैठा है, यहाँ पर कहीं भी और बहुत देर से बैठा है, बाहरी साधन की आवश्यकता नहीं है। तो जहाँ पर भी बाहरी साधन की आवश्यकता नहीं होती है वहाँ अकर्मक क्रिया होती है, ना कि सकर्मक, इसलिए पहला ऑप्शन करेक्ट। प्राकंपित ध्वनि कौन सी है? देखो, प्राकंपित को हम लुंठित व्यंजन भी कहते हैं। ये प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों के प्रकार होते हैं, जैसे द्विगुण व्यंजन, लुंठित व्यंजन, वस्त व्यंजन। अगर आपने नहीं पढ़ी वर्णमाला तो आओगे तो समझ में आएगा। तो रा, रा जो है वो एक क्या है सर? रा जो है वो एक प्राकंपित ध्वनि है। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। दोहा के असंगत चरणों में कितनी मात्राएं होती हैं, जल्दी बताओ। देखो, असंगत का मतलब होता है पहले और तीसरे चरण में, ठीक है। आप सभी लोग जानते हैं दोहे के पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। तो असंगत चरण की बात करिए, इसलिए दूसरा ऑप्शन करेक्ट होगा। उच्चारण की दृष्टि से बा कौन सा स्थान है? बा का उच्चारण कहाँ से होता है? अब देखो, ये बा जो है ये अंतः व्यंजन वाला बा है, पा वर्ग वाला बा नहीं समझना, वो बा बकरी वाला होता है, ये बा बगलवे वाला है। तो बताओ भैया, उच्चारण की दृष्टि से बा का उच्चारण स्थान, तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? दंतोष्ठ। चौथा option correct. Next question start करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, मैं डेली बेसिस पर अनअकैडमी पर चार स्पेशल क्लास लेता हूं। चार ही स्पेशल क्लास बिल्कुल फ्री होती हैं। मैं आप लोगों से कभी कहता ही नहीं हूं कि आप चारों ही स्पेशल क्लास में आओ, क्योंकि आपको इतना समय नहीं है और आपको यूपीएसआई की भी तैयारी करना है, है ना, पढ़ना नहीं है लेकिन यूपीएसआई की तैयारी करना है, बुरी जरूर लग रही होगी। अब ये Free Special Class है तो तुम लोगों के दिमाग में ये चलता है कि Free Special Class है, पता नहीं कैसे पढ़ा रहे होंगे सर। मैं तो आपसे साफ साफ बोल रहा हूं कि अगर आपको मेरी क्लास पसंद नहीं आए तो जितना हो सके उतना डिसलाइक करना, और अपने दोस्तों से भी कहना कि सर यहाँ पर जाके अनअकैडमी पर जाकर के इनकी क्लास को भयंकर तरीके से डिसलाइक करो। और आपको ऐसा ना लगे कि मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ, भले ही चाहे पॉलिटी ले लो, चाहे Hindi ले लो, चाहे मैथ ले लो, जो भी पढ़ा रहा हूँ, अगर आपको यूपीएसआई के लेवल का ना लगे तो भी आप डिसलाइक कर देना, सारी चीज़ आप लोगों के ऊपर निर्भर है। लेकिन एक चीज़ की मुझे आपत्ति है कि अगर आप मेरी क्लास तक नहीं आओगे तो बहुत दुख होगा। डिस्क्रिप्शन में सारी ही क्लास के लिंक है, लिंक से अगर आप नहीं पहुंच पा रहे हो तो मैं आपको बता दे रहा हूं कि आपको किस तरीके से मेरी क्लास तक पहुंचना है। आप लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत हो रही है मेरी स्पेशल क्लास लेने पे, जो रोज़ सुबह ग्यारह बजे चलती है। आप जैसे ही अनअकैडमी पर अपना अकाउंट बनाएंगे तो आपके सामने ये विंडो खुल करके आएगी, तो आपको यूपी ट्रिपल एस सी सर्च करना है, यूपी ट्रिपल एस सी या स्टेट पीसीएस में आपको ये यूपी ट्रिपल एस सी देखने को मिल जाएगा। तो हमने ये देखो ये मिल गया यूपी ट्रिपल एस सी, तो हमने इसको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद हमने Hindi को जो है वो सिलेक्ट कर लिया, हमको Hindi मीडियम से पढ़ना है। आगे की जो आपकी प्रोसेसिंग है वो यहाँ पर हो जाएगी और आपको यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस सी लिख करके आ जाएगा। देखो ये लिख करके आ गया यूपी ट्रिपल एस सी। अब यूपी ट्रिपल एस सी कैटेगरी में आपको कुछ नहीं करना, आपको जाना है ये सर्च पे और यहाँ पर आपको मेरा नाम सर्च करना है। मेरा नाम है Tariq Sarwar, T A R I Q, Tariq Sarwar, ये मेरा नाम है। तो देखो मैं आपको वहाँ पर दिख जाऊंगा, ये दिख गया मैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही आप करोगे तो आपके सामने इसको आप क्लिक करोगे तो मेरी सारी क्लासेस आपके सामने आ जाएंगी, जो आगामी क्लास होंगी वो भी आ जाएंगी। देखो ये सारी क्लासेस आ गई। अभी हाल ही मैं क्लास लेकर के हटाऊँ सैंतीस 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 मिनट पहले, तो आपको मेरी क्लास देखना है, सपोज करो यही वाली क्लास देखना है तो मैं आ, मैंने क्लिक किया। तो अब क्या करना पड़ेगा सर, आपको क्लास अनलॉक करना पड़ेगी। जैसे ही मैंने आपको क्लास में किया तो अनलॉक कोड आपको मांगा है, तो अनलॉक कोड है आपका Indianstudy, जो कि हमारे चैनल का नाम है Indianstudy, कहीं भी कोई भी स्पेस नहीं है ये है, और इसको हमने अनलॉक कर दिया। अब आपके सामने क्लास अनलॉक हो गई। आराम से आप क्लास का लुत्फ़ उठाइए और डेली बेसिस पे आपके पास नोटिफिकेशन भी पहुंच जाया करेगी। अब आपको समझ में अभी आ गया होगा सब कुछ, ठीक है। अब मिलते हैं, जैसे भी आपकी क्लास होगी आप उस तरीके से देख लीजिएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाथी का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? जल्दी बताओ कौन सा शब्द हाथी का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका पुंडरीक। पुंडरीक शब्द जो है ये हाथी का पर्यायवाची नहीं है, ये किसका है? कमल का पर्यायवाची शब्द है। गवैया शब्द में कौन सा प्रत्यय है? प्रत्यय किसी भी शब्द के पीछे लगाए जाते हैं। देखो बेसिकली देखा जाए तो गवैया शब्द में आपका बया प्रत्यय है और बया प्रत्यय जो है ये यहाँ प्रत्यय से निकलेगा, किससे? यहाँ प्रत्यय से। तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट, बढ़िया क्वेश्चन था। सुंदरी छंद में कितने वर्ण होते हैं? देखो सुंदरी छंद जो है ये एक सवैया छंद का प्रकार है। सवैया छंद जो है वो कई प्रकार से होते हैं, क्योंकि बाईस से लेकर छब्बीस तक जिस छंद में वर्ण होते हैं उसमें सवैया छंद होते हैं। मदरा सवैया, छबित सवैया, सुंदरी सवैया, सुंदरी सवैया, तो कई सवैया होते हैं। तो यहाँ पर पच्चीस वर्ण होते हैं सुंदरी सवैया में, ठीक है। पहला ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि ओझरी की जोरी कांधे, आनंद की सेली बांधे, मुंड को कमंडल, खपर की ओ कोरी के, इसमें कौन सा रस है? तो यहाँ पर आपका बीभत्स रस है, पहला ऑप्शन करेक्ट। लाला का स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा? जिस प्रकार पंडित का पंडिताइन होता है इसी प्रकार लाला का जो स्त्रीलिंग शब्द होगा वो होगा आपका ललाइन, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। विलोम शब्द युग्म जो है कौन सा सही नहीं है? जल्दी बताओ क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? मिश्रण का कोमल। ये आपका विलोम शब्द जो है वो आपका क्या है सर? सही नहीं है। पहला ही ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, ये एक दूसरे के समानार्थी शब्द हैं, यानी कि मिश्रण और कोमल एक दूसरे के समानार्थी हैं। मिश्रण का विलोम शब्द देखेंगे तो कठोर होगा, ठीक है। निम्नलिखित में से ने युक्त शुद्ध वाक्य बताइए, जल्दी बताइए। मैंने चाय खुद बनाई है, मैंने चाय बनाया था, गलत है। मैंने चाय बनाई है या मैंने चाय बनाया है, तो ये भी गलत है। एक और सी में आप देख लो कौन सा सही है। देखो मैंने चाय खुद बनाई है या मैंने चाय बनाई है, तो तीसरा ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लघुर्मी में कौन सी संधि है, जल्दी बताओ। लघुर्मी में आपको संधि बताना है कि लघुर्मी में कौन सी संधि है। तो देखो अगर हम लघुर्मी का संधि विच्छेद करेंगे तो लघु प्लस उर्मी और छोटे ऊ और बड़े ऊ दोनों को मिला के बड़ा ऊ बनेगा। बड़े ऊ की मात्रा दीर्घ संधि में आती है और दीर्घ संधि वाला जो नियम है वो स्वर संधि में आएगा। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। परमार्थ में कौन सी संधि है, जल्दी बताओ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कि परमार्थ में कौन सी संधि है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, या संधि विच्छेद करना है परमार्थ का, तो परमार्थ का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, पहला ऑप्शन करेक्ट, पलम प्लस अर्थ। अब देखो यहाँ पर भी आ, यहाँ पर भी आ, आ और आ मिलके बनेंगे बड़ा आ, और बड़ा आ का नियम जो है वो दीर्घ संधि में है। जो पढ़ा ना जा सके वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा, तो उसको बोलेंगे हम अपठनीय। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से अपूर्ण भूतकाल को पहचानिए, कौन सा वाक्य अपूर्ण भूतकाल का है, तो सही आंसर हो जाएगा रामू खाना खा रहा था, ये अपूर्ण भूतकाल का काल है। पहला ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से किस कवि को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला, जल्दी बताओ किस कवि को नहीं मिला, तो सही आंसर हो जाएगा आपका माखनलाल चतुर्वेदी, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। संयोजक चिन्ह का एक और नाम क्या है, जल्दी बताओ। संयोजक चिन्ह का एक और नाम, तो आपका सही आंसर हो जाएगा समासिक चिन्ह, तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। जैसे मैंने आपके सामने लिया माता और पिता, इन दोनों के बीच में जो चिन्ह लगा इसको संयोजक चिन्ह या योजक चिन्ह बोलते हैं, क्योंकि इसमें द्वंद्व समास है इसलिए इसको समासिक चिन्ह भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सी लोकोक्ति का भावार्थ सुसंगत नहीं है, यानी कि सही अर्थ नहीं दिया हुआ है। मन चंगा तो कटौती में गंगा, यदि मन शुद्ध है तो घर में तीर्थान का फल मिल सकता है, ठीक है बिल्कुल। उसके बाद आबेल मुझे मार, यानी कि जान पूछ कर विपत्ति में पड़ना, ये भी ठीक है। काला अक्षर भैंस बराबर, यानी कि बिल्कुल अनपढ़, ये भी बिल्कुल ठीक है। आंख के अंधे नाम के नयन सुख, दृष्टिबाधित को अपना नाम नहीं भैया, ये आपका जो है वो गलत है। चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि आंख के अंधे नाम के नयन सुख, इसका जो अर्थ होगा कि गुणों के विपरीत अपना काम करना, ठीक है। निम्नलिखित में से दिए गए विकल्पों में से सभी शब्द जो है वो तत्सम है, कौन से विकल्प में ऐसा है, जल्दी बताओ। तो संकट, सटक और सहज, ये सभी शब्द जो है वो तत्सम शब्द हैं। कर्म कारक आपको बताना है, जल्दी बताओ। तो सही आंसर हो जाएगा लड़का पत्थर फेंकता है। अब आप बोलोगे सर कर्ता कर्म कारक का जो विभक्ति चिन्ह होता है वो क्या होता है, ने, तो ने तो यहाँ पर दिखा ही नहीं है, तो उसका विभक्ति चिन्ह जीरो पे होता है जब कर्म की प्रधानता हो। पत्थर जो है वो कर्म है, इसलिए लड़का पत्थर फेंकता है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। देसा शब्द कौन सा नहीं है, जल्दी बताओ। तो सही आंसर हो जाएगा हड्डी, हड्डी शब्द जो है ये देसा शब्द नहीं है, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ये एक तद्भव शब्द है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द युग्म जो है वो सही है, जल्दी बताओ।
निर्झर माने झरना बिल्कुल ठीक है, और निर्झर मारे देवता ये बिल्कुल ठीक है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। हथेली पर सरसों जमाना, इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा असंभव काम कर दिखाना, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। इनमें संयुक्त वाक्य बताना है, संयुक्त वाक्य पर, अतः, और, ठीक है, अथवा, एवं, लेकिन, किंतु, परंतु, इन सभी से जुड़े होते हैं। देख लो कौन सा संयुक्त वाक्य है, दूसरा ऑप्शन देखो अतः से जुड़ा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। ये सारे कीवर्ड्स हैं, पता तभी होगा जब आओगे पढ़ने, वरना तो भैया धुआं उड़ता रहेगा, समझ में नहीं आएगा, ठीक है। जिसे करना बहुत कठिन हो, वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? तो उसको बोलेंगे हम दुष्कर, पहला ऑप्शन करेक्ट। भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया था? तो किस राज्य का किया गया था? आंध्र प्रदेश का 1956 में, चौथा ऑप्शन करेक्ट। किस वाक्य में क्रिया की इच्छार्थ वृत्ति का प्रयोग हुआ है? जल्दी बताओ, जिसमें इच्छावाचक क्रिया दी हुई है, बेसिकली ये पूछा है। तो ईश्वर सबका कल्याण करे, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। इनमें सर्वनाम में बनी संख्या, सर्वनाम से बनी भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो सही आंसर हो जाएगा ममता। ममता जो है ये सर्वनाम से बनी भाववाचक संज्ञा है। ममता का मतलब होता है अपने जैसा, ठीक है, माँ जैसा, ठीक है। तो ये आपका अपना, अपनापन, ये शब्द जो है वो सर्वनाम शब्द हैं, ठीक है। और उससे जो संज्ञा बनी है ममता, भाववाचक संज्ञा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। दुबला में दू क्या है? तो आप सभी लोग जानते हैं जो किसी भी शब्द के आगे लगाए जाते हैं उनको उपसर्ग बोलते हैं, तो दू जो है वो एक उपसर्ग है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। पूर्वकालिक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया की पहचान है कि इसमें कर और कर के शब्द एंड में जरूर जुड़ा होता है। अब देख लो किसमें कर और कर के शब्द जुड़ा, निशीत पानी पी कर जुड़ा कर, बस पूर्वकालिक क्रिया पता होना चाहिए, बनना तो ये धुआं ही उड़ेगा आपके सामने से, बनना कुछ समझ में नहीं आने। पशु का जीवन सहज प्रवृत्ति से फिल इन द ब्लैंक्स होता है, जल्दी बताओ। पशु का जीवन सहज प्रवृत्ति से परिचालित होता है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। शुद्ध वर्तनी आपको बताना है, 39। प्रतिदर्श, प्रतिदर्श जो है वो एक शुद्ध वर्तनी है। अज्ञेय की किस कृति के, किस कृति पर उनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके 40 Hindi के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज की वीडियो में आपको कंप्लीट करवा दिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।